प्रेविध्यारतियो आज मैं आपके लिए क्लाश 12 इंग्लिस रोज का चैप्टर नमब थ्री डीप वाटर लेकर आया हूँ इसके रैटर है विलियम डगलस इस चैप्टर में आने वाले कुछ important short answer type questions इस प्रकार है answer the following questions in not more than 30 words each प्रतेक प्रशन का उत्तर 30 सब्दों से अधिक में नहीं होना चाहिए निमलिकित प्रशनों के उत्तर दीजिए यह प्रशन बोर्ड पर इच्छागी द्रश्टी से आपके लिए बहुत अधिक महत्पूर है आईए वीडियो सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए शेयर करिए आईए वीडियो सुरू करते हैं question number one where was the pool and what opportunity did it offer पूल यानि तालाव कहा था और क्या अबसर उसने प्रतान किया इसका अंसर है the pool was at the YMCA in Yakima river and it was offering the opportunity to learn swimming Douglas wanted to join but his mother continually warned him about the preciousness of the river यानि पूल या ताल YMCA याकीमा नदी पर था और वहे तेरा की सीखने का अबसर प्रतान कर रहा था डगलक्स उससे जुड़ना चाते थे परंत उनकी मा ने उन्हें नदी की गैराई के बारे में लगातार चेतावनी दी कुशन नमबर टू है वाट टेरर डिड डगलस हैव इन हीज हर्ट नाव हर्ट हाव डगलस के हिर्दे में क्या भैता और कैसे इसका अंसर है इन हीज हर्ट डगलस हैड टेरर फॉर वाटर वैन ही वाज एबाउट देर और फोर इयर्स ओल्ड एड कैलिफॉर्णिया बीच ही वाज विद इस फादर एंड दी वेवस नॉक्ट इम डाउन एंड स्वेप्ट ओवर हिम बिइंग ए लिटल चाइल्ड ही विकम फियर्फॉल फ्रॉम दा ओवर पावरिंग फोर्स ओवाटर एंड टेरराइजड इस गार्थ है डगलस के हिर्दे में पानी का भै था जब वे तीन अधवा चार वर्ष का था कैलिफॉर्णिया समुदरी किनारे पर वे अपने पिता के साथ था और लहरों के लहरों ने उसे नीचे पटक दिया था और वे उसके उपर से होकर निकल गई एक छोटा वच्चा होने की वज़े से वे पानी की पराजित करने वाली सक्ती से डर गया और भैवीत हो गया नेश कुश्चन है कुश्चन नमब थरी वाट डिट दा बिग ब्रूसियर और भैड डू एड दा पूल भाई एक रड़के के बड़े भाई ने ताल पर क्या किया क्यों आंसर है एब ब्रूसियर और भैड डूस अप और टॉज्चन हम इंटो एडीप एंड यवाज प्रोबैबली एटीन यर्स ओल्ड बाई बिदे ब्यूटिफुल फिजीकल स्पेसी मेन हूँ थिर्यू दा नरिटर इंटो दा पूल जश्ट फॉर फन इसका रथ है एक बड़े सरीर वाले आदमी नमाल लड़के ने डगलस को उठाया और से गेराईयों में उच्छाल दिया वे सुन्दर सारीरिक बनावट वाला अठारे वर्षी लड़का था जिसने कहानीकार को ताल में यूही मजा के लिए फैक दिया नेस्ट कुश्चन है कुश्चन नमबर फूर इसका अंसर है दा पूल वाज नाइन फीट डीप देर वाज नथिंग इंसाइड दा वाटर एक्सेपट दा येलो टिंग एव्रिवेर देर वाज वाटर एंड अउनली वाटर जो ताल था वो नौ फीट गहरा था पानी के अंदर पीली काट के सिवाए पानी था पीली काई थी उसके स्वाए पानी था और कुछ नहीं था हर तरफ केवल पानी और केवल पानी ही था नेश्ट कुश्चन नमर फाइव ताल के अंदर डगलस की टांगों को क्या हुआ था उसने उस सिसी से निकलने के लिए कैसे प्रयास किया इसका अंसर है इंसाइड पूल ताल के अंदर कहानी कार की टांगे नहीं ली उसकी आंखें जड़ हो गई और निरजी बोज की बात लटक गई इस परिसिदी से उबरने के लिए उसने रसीयों सीडियों जलपरों को ढूना परंद उसके हाथ पानी के सिवाए कुछ भी नहीं आया नेक्स्ट कुश्चन नमर सिक्स वाट टेरर सीजड डगलस वाट वाज इट्स एफेक्ट ओन हिम किस भेने डगलस को जकड दिया था उसका उस पर क्या प्रभाव था इसकांसर है तेरर अफ बाटर सीजड डगलस वाज एट कैलिफोर्निया बीच और अधर अधर पूल बोथ दा इंसिदेंस तेरराइज डगलस विद एक्स्ट्रीम लेवल यह वाज अफेक्ट डीपली फ्रॉम इट अज यह पानी के बेहने डगलस को जगड़ा था एक बार कैलिफोर्निया बीच यानी समुद्री किनारे पर और दूसरा ताल पर दोनोंई गटनाओं ने डगलस को उच्छतर इस तर पर डगड़ा दिया था वह उससे गंबी रूप से प्रवाइद हुआ था परणाम सरूप हो है पानी के लंबे समय तक डरता रहा परणतु बाद में अपनी इच्छा सक्ती के बलबूते उसने अपने पानी के डर को जीत लिया यह विद्यारतियो नेस्ट कुश्चन है कुश्चन नमबर सेविन वाट डिड़ डगलस डू इंसाइड वाटर तो सेविज लाइफ डगलस ने पानी के अंदर अपना जीवन बचाने के लिए क्या किया इसका अंसर है इंसाइड वाटर डगलस मेट दा स्ट्रेटजी तो हिट दा वाटर मेग अ बिग जम्प कम तो दा सर्फेस लाइफ लेट ओनिट एंड पेडल तो दा एज ओफ दा पूल बट एब्री टाइम इज स्ट्रेटजी फेल्ड यी डिड़ दिस आल कंटिनुवसली तो सेविज लाइफ पानी के अंदर डगलस ने योजना बनाई कि पानी को चोट करेगा एक बड़ी छलांग लगाएगा सते पर आ जाएगा उस पर सीधा लेट जाएगा और ताल की किनारे पर पैर मारता हुआ पहुँच जाएगा परन्त हर बार उसकी योजना बिफल हुई उसने ऐसा बपने जीवन को बचाने के लिए लगातार किया नेस्ट कुश्चिन नमर एट हाव दिड आल एफ़र्ट सीज वाट एपन्स देन जब सभी प्रियास कैसे रुख गए और फिर क्या हुआ इसका अंसर है आल एफ़र्ट सीज़ वेंड डगलस तार ट्राइड आल हिज वेज तो सेव इस लाइफ हिज आल स्ट्रेजिस फेल्ड एबरी टाइम एड देन इस लेक्स फेल्ड लिम्प एंड ब्लेकनेश वेप्ट ओवर हिज ब्रैन देट वाइबड आउट फियर एंड टेरर एंड देन देन देर वाज नो पैनिक सारे प्रियास थम गए जब डगलस ने अपने जीवन को बचाने के लिए सारे रास्ते तरीके अपना लिये और फिर उसकी टांगें शक्त हीन महसूस होने लगी और उसके दिमाग पर अंदेरा सा छा गया उसके डर और आतंग को मिटा दिया तता फिर कोई गवराट ना थी नेक्स्ट कुच्छन नमर्ग नाईन वाट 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 डगलस कंडिशन आफ्टर गेटिंग एसकेप फ्रॉम दे पूल ताल में से बचने के बाद डगलस की क्या आलत थी अंसर है after getting escaped from the pool after seven hours Douglas walked home he was weak and trembling he shook and cried when he laid on his bed he could not eat that night and for days a hunting fear remained in his heart and after that day he never went back to the pool and next question number 10 what did Douglas came to know after few years later what did he want then a few years later Douglas came to know about the waters of the cascades and he wanted to get into them but whenever he did wetting the titan or bumping river or bathing in warm lake of the goat rocks the old terror returned and took possession of him completely of the sea of the sea of the sea of the sea and then he wanted to know that he had to know that he had to know ना हो अद्वा गॉड राक्स की गर्म जील में नहाना हो पुराना डर लोट कर आ गया और उसको पूरी तरह बश्में कर लिया नेक्स्ट कुश्चन कुश्चन नमबर एलेवन दो टू